Rajasthan में कानून व्यवस्था ये चुनौती बनी हुई है। शांतिप्रिय प्रदेश राजस्थान, जिसकी मिसाल देश में दी जाती थी, आज कांग्रेस पार्टी के अशोक गहलोत की सरपरस्ती में, उनके नेतृत्व में जिस तरीके से तुष्टिकरण की राजनीति के बाद इस प्रदेश में अशांति और जिस तरीके की कानून व्यवस्था भंग भंग हुई है, वो प्रदेश के लिए चुनौतीपूर्ण भी और चिंताजनक भी है। कल की जिस तरीके की ईद से पूर्व संध्या पर जोधपुर में बिरसा जी की प्रतिमा पर भगवा ध्वज को उतार कर वहां जिस तरीके से इस्लाम का ध्वज लगाया गया, जिस तरीके से वहां पर तोड़फोड़ की गई, हिंसा की गई, और केवल वही नहीं, आज फिर से गाड़ियों में तोड़फोड़ की गई, अराजकता फैलाने की कोशिश हुई। ये एक बानगी है, नमूना है। करौली की घटना से ये साबित हो जाता है कि इस तरीके की घटनाओं को सरकार के संरक्षण में किया जाता है। प्रश्न ये उठता है कि इस तरीके की घटनाएं कांग्रेस की सरकार आती है तभी क्यों होती हैं? इसका मतलब उनको संरक्षण मिलता है, और ये संरक्षण इसलिए मिलता है कि एक तरफ वो पी एफ आई को कोटा में जुलूस की परमिशन देते हैं, दूसरी तरफ रामनवमी और हिंदू नववर्ष पर प्रतिबंध लगाते हैं। सत्रह जिलों में एक सौ चौवालीस लगती है, एक सौ सात सोलह की कार्रवाई लाखों लोगों पर होती है। कांग्रेस पार्टी के इस तुष्टिकरण के कारण इस प्रदेश के अराजक तत्वों ने एक तरीके से प्रदेश को गिरफ्त में लिया है। समय रहते नहीं चेते तो प्रदेश के लिए चिंताजनक बात है। क्या इस तरीके से एक के बाद एक की घटनाएं बहुसंख्यकों के मानवाधिकारों पर चोट नहीं है? मुझे लगता है कि कांग्रेस को, क्योंकि वैसे तो वो समाप्ति की ओर है, और लगता है कि इस तरीके के कर्मों से ये तुष्टिकरण कांग्रेस को डूबने का बड़ा कारण बनेगा। और इसलिए मैं सीधे सीधे कहना चाहता हूं कि प्रदेश की शांति के लिए, सद्भाव के लिए, प्रदेश के आम लोगों की जन सुरक्षा के लिए कम से कम अपने वोट बैंक की राजनीति को गुड बाय करिए, वोट बैंक की राजनीति को छोड़िए, प्रदेश की सोचिए, अपनी कुर्सी की बजाय जन सुरक्षा की फिक्र करिए।
अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो
तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें
और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
ताकि आपको आपके इलाके और प्रदेश की खबरें सबसे पहले मिलें।